Hey guys, my name is Virendra Singh, welcome to the eLearnam platform. इस पर्टिकुलर वीडियो में बात करने वाला हूँ कि what should be your last week strategy. अगर ये वीडियो आप इसलिए देख रहे हो कि अभी तक आपने कुछ नहीं पढ़ा हो और एक वीक में पढ़ के तूफान खड़ा करना चाहते हो तो शायद आपके लिए वीडियो नहीं है। मैं कोई बाबा थोड़ी हूँ कि भैया मंत्र फूंक दूंगा और एक वीक में चमत्कार हो जाएगा, ऐसा तो कुछ नहीं है। ये वीडियो उन सभी लोगों के लिए है जो थोड़ा बहुत पढ़ चुके हैं या पढ़ रहे हैं, जो मेहनत पे यकीन रखते हैं, जादू पे नहीं। सो, अब हम जो मेहनत करने वाले हैं उनके ऊपर बात करते हैं। सो गाइस, आपने जो भी थोड़ी बहुत मेहनत करी है अच्छी तरीके से कर रहे होंगे, मैं ये उम्मीद करता हूँ, और बिल्कुल इसी तरीके से आगे भी करते रहिएगा। एक वीक और मेहनत करिए, पूरी एनर्जी, पूरा जी जान, पूरा मेहनत, पूरी जिद सब लगा दीजिए इस एक वीक, वीक में। और ये एक वीक कुछ नया पढ़ने की कोशिश मत करिए। मतलब कई ऐसे लोग होंगे जो कि बहुत नया पढ़ने की कोशिश करेंगे, यार ये भी पढ़ लेता हूँ, ये भी पढ़ लेता हूँ, प्लांट फिजियो छूट गया, बायोइन्फॉर्मेटिक्स छूट गया, ये कर लेते हैं। देखो ऐसा करने जाओगे ना तो खिचड़ी हो जाने वाली है। जो लेटेस्ट पढ़ा हुआ होगा वो दिमाग में ज़्यादा घूमेगा, जो पहले का पढ़ा हुआ है वो थोड़ा धूमिल हो जाएगा। तो मेरा रिकमेंडेशन आप लोगों से यही है, सजेशन ही कह सकते हो या रिकमेंडेशन कह सकते हो, कि जो भी आप पढ़ रहे हो वो अच्छे से पढ़ो और उसी को रिकॉल करो बार बार। ये एक वीक रिवीजन एंड रिकॉल पे दो, प्रैक्टिस एंड रिकॉल पे दो। जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे, जितना ज़्यादा क्वेश्चंस को सॉल्व करोगे, रट्टा नहीं मारोगे। I am not talking about रट्टाफिकेशन। कई लोग क्या करते हैं, आंसर रट लेते हैं, अरे भाई इसका आंसर तो बी है, आएगा तो मार देंगे क्वेश्चन में, भाई DBT इतना बेवकूफ़ तो है नहीं कि क्वेश्चन एज इट इज पूछ देगा। आई रिपीट, मैं बार बार एक ही चीज़ कहता हूँ, क्वेश्चंस नहीं कॉन्सेप्ट रिपीट होते हैं एग्जाम में, इसीलिए कॉन्सेप्ट्स के थ्रू क्वेश्चन को सॉल्व करें। इससे बेहतर क्या होगा कि जब भी आप क्वेश्चन सॉल्व कर रहे होंगे तो ऑब्वियस सी बात है कि आपका कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर होता चला जाएगा। जब भी आप क्वेश्चन सॉल्व करें, कॉन्सेप्ट का यूज़ करें, जब भी करें, एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पांच बार, कुछ भी, इस वन वीक पूरी की पूरी एनर्जी लगा दीजिए प्रैक्टिस में, झोंक डालिए अपने आप को, जितना ज़्यादा प्रैक्टिस कर सके उतनी करिए। और सिर्फ DBT JRF के ही PYQs की नहीं, GATE BIOTECHNOLOGY और GATE LIFESCIENCE के PYQs को भी। जैसा कि मैं बार-बार रिकमेंड करता हूं कि GATE BIOTECHNOLOGY और Lifescience के कई सारे क्वेश्चंस जो हैं वो DBT में इंटरचेंज होते हैं conceptual wise, once again, so इसलिए उनके क्वेश्चंस भी करने बहुत ज़रूरी हैं। सो ये वन वीक मेजरली फोकस करिए प्रैक्टिस पे एंड रिकॉल पे, rather than giving to the new topic या किसी नए टॉपिक को पकड़ने की बजाय। तो इससे क्या होगा कि आप जो पढ़े हुए होंगे वो आपको बेहतर तरीके से क्लियर हो जाएगा और जब भी क्वेश्चन एग्जाम में आएगा तो आप बेहतर तरीके से ऑप्ट कर पाओगे और कॉन्फिडेंटली ऑप्ट कर पाओगे। DBT के एग्जाम में ध्यान देना कि पिछली बार की तरह मे भी ज़रूरी नहीं है कि इस बार भी कट ऑफ उतना हाई जाए, क्योंकि DBT बार बार उतना ईजी पेपर नहीं देगा।
और एक छोटा सा और सजेशन है, बच्चे बहुत भूखे हैं भाई, कोई एग्जाम हो नहीं रखा है पहले, icmr भी बाद में ही होने वाला है, Csir का आता पता नहीं है, GATE का तो भी बहुत दूर है, dbt JRF पहले पड़ा है। भूखे शेर की तरह बच्चे लपटेंगे भाई, ये तो एकदम फोड़ डालते हैं, बहुत लोग भरे पड़े हैं जो ये काम करेंगे, आपको भी उसी तरीके से करना है, एकदम भूखे घायल शेर की तरह एकदम जी जान लगा देना है। मैं बता रहा हूँ कि आपकी साल भर की मेहनत अगर ये एक हफ्ते ढंग से नहीं करी, तीन महीने की मेहनत, दो महीने की मेहनत, इवन एक महीने की मेहनत अगर आपने ये एक हफ्ते नहीं ढंग से करी तो वो बेकार हो जाएगी। और वही आपका अगर एक हफ्ता एक महीना भी कुछ नहीं किया, ये एक हफ्ते भी बहुत जी जान लगा दोगे तो भी बहुत कुछ उखड़ने वाला नहीं है। इसीलिए ये वन वीक जो है बहुत एफर्ट उन लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है जो लोग मेहनत करते आ रहे हैं। ब्रेक मत करिएगा इसको, कंसिस्टेंटली वे में सात दिन आठ दिन जो आपके पास बचे हुए हैं, जितनी एनर्जी झोंक सकते हैं झोंक दीजिए और क्रैक करके दिखाइए। All the very best to you and focus on the practice and recalling in these upcoming week. कोई दिक्कत है, कोई प्रॉब्लम है, कुछ जानना चाहते हैं, कुछ डाउट है या कोई भी ऐसा चीज़ जो आप पूछना चाहते हैं कमेंट बॉक्स में बताइए। अगर लगेगा कि वीडियो बनाना चाहिए उस चीज़ पे तो बनाऊंगा, नहीं तो कमेंट बॉक्स पे रिप्लाई करके आपका जवाब दूंगा। और ये वीडियो अच्छी लगी तो अपने दोस्तों तक भी शेयर करिए। Thank you so much guys for watching me and if you want to join me on Unacademy, आप Unacademy पे भी मुझसे जुड़ सकते हैं। Use the referral code Viren to get the ten percent discount, जहाँ पे फंडामेंटल प्रोसेस एक नया कोर्स शुरू हो रहा है, आप जुड़ सकते हो उसके लिए। Csir की तैयारी करा, करवाता हूँ मैं Unacademy पे। Thank you so much guys for watching. Once again all the best, bye bye.